अस्सलाम वालेकुम। आज मैं इंशाल्लाह आपके साथ एक बहुत ही सिंपल, आसान और मज़ेदार रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो बस दो से तीन इंग्रेडिएंट से ही बन जाती है और वो है crispy onion rings. देखिए ये कितने क्रिस्पी हैं और मज़ेदार हैं। इसे बनाने के लिए हम लेंगे ये दो बड़े साइज़ के प्याज। कोशिश कीजिए कि वो बड़े साइज़ के हों और गोल हों। इस तरह से हमने ये दो प्याज ले ली। अब इस प्याज को आप छील लीजिए। देखिए, प्याज को हमें नीचे से और ऊपर से कट कर लेना है। ये बहुत ही सिंपल, आसान रेसिपी है। अगर ये रेसिपी पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और सिर्फ एक बार मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस कीजिए। देखिए, हम प्याज को अब इस तरह से कट कर लेंगे। सारी प्याज को इसी तरह से कट कीजिए। और कट करने के बाद हम इसके rings अलग कर लेंगे। देखिए, इस तरह से हमें rings अलग कर लेना है। देखिए, मैंने यहाँ पर सारे rings अलग करके रख लिए हैं। कोशिश कीजिए कि जो भी प्याज आप लेंगे उसमें दो हिस्से ना हो, उसे वो प्याज गोल होनी चाहिए, तभी rings इस तरह बन पाएंगे। अब एक बोल में हमने एक कप दूध लेना है। अगर आपके पास छाछ नहीं है तब आप इस तरह कीजिए और उसमें डालिए एक टेबलस्पून विनेगर, यानी हमने एक कप दूध में एक टेबलस्पून विनेगर यानी सिरका डाला, उसे मिक्स किया और फिर उसके बाद हम इसमें रख देंगे ये onion rings. इन onion rings को हम इस दूध और विनेगर वाले मिक्सचर में 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। अगर आपके पास छाछ है तो आप सिंपली छाछ में इन onion rings को रख दीजिए। अब एक दूसरे बोल में हम लेंगे एक कप मैदा और उसमें डाल देंगे नमक। आप कोई भी नमक इसमें डाल सकते हैं, यहाँ मैं पिंक सॉल्ट डाल रही हूँ। इसे अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और फिर उसमें डाल दीजिए एक कप सोडा वाटर और सोडा वाटर डालकर अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। अगर आपके पास सोडा वाटर नहीं है तो आप सिंपली बेकिंग सोडा भी यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमने मैदा लिया और उस मैदे में हम इन onion rings को डालेंगे और मैदे से अच्छी तरह से कवर कर लेंगे। सूखे मैदे में हमने onion rings डाले, उस पर हमने अच्छी तरह से मैदा लगा दिया और मैदा लगाकर हम इसे एक रखते जाएंगे।
अब इन onion rings को जिस पर कि हमने मैदा लगाया था, उसे आप मैदे के घोल में डुबोइए। यानी जो मैदे के घोल में हमने सोडा डालकर बनाया था, वही घोल में हमें डुबोना है और फिर उसे हम फ्राई करेंगे। पहले तेल गरम कीजिए, फिर उसे मीडियम फ्लेम पर रखिए और उसके बाद आप इसे फ्राई करना शुरू कीजिए। देखिए ये onion rings फ्राई हो रहे हैं। इस तरह से जब ये क्रिस्पी फ्राई हो जाएंगे, आप इन्हें निकाल लीजिए। और निकाल कर आप इन्हें डाल दीजिए किसी किचन टॉवल पर या फिर किसी पेपर पर आप इसे डाल दीजिए। सभी onion rings को इसी तरह से तल लीजिए। ये बहुत आसान सा स्नैक्स है। मेहमानों के आने पर आप इसे बना सकते हैं, नाश्ते में बना सकते हैं या इफ्तार के टाइम पे बना सकते हैं। बहुत ही झटपट बन जाता है, बस 10 से 15 मिनट में ये रेडी हो जाएगा। और इसे लगने वाली सारी चीज़ें तो घर पर होती ही है, तो आप इसे आराम से इंशाल्लाह घर पर बना सकते हैं। तो देखिए हमने ये सारे onion rings तल लिए हैं। अब देखिए ये हमारे पास onion rings तैयार हैं। अब हम इन्हें सर्व करेंगे मेयोनीज़ और केचप के साथ, या फिर आप किसी चटनी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। देखिए कितने क्रिस्पी हैं ये, देखा आपने कितने क्रिस्पी लग रहे हैं। देखिए मैं अब इसे तोड़ कर बताती हूँ। ऊपर की जो कवरिंग है इसकी कितनी क्रिस्पी है, देखा आपने। तो कहिए कैसी लगी आपको ये रेसिपी। रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और सिर्फ एक बार मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इंशाल्लाह फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching Saba's best classes.